और अब बात होगी देश के अलग अलग शहरों में मचे बवाल की। जी हां, लोकसभा चुनाव के बाद क्या देश में कोई माहौल बिगाड़ने की साजिश हो रही है? आखिर शहर दर शहर फसाद क्यों हो रहा है और किसके इशारों पर सड़कों पर भीड़ उतरती है और भीड़ उपद्रवी हो जाती है? पूरी डिटेल हम आपको दिखाएंगे, लेकिन जरा पहले इन तस्वीरों को देखिए। Jodhpur, जलगांव, Firozabad, बरेली की ये तस्वीरें हैं, जहां Jodhpur की बात करें तो जमीन के विवाद पर जबरदस्त बवाल हुआ। एक विवादित जमीन पर अवैध निर्माण को लेकर दो समुदाय आमने सामने आ गए। घंटों तक ईंट पत्थर चले। दूसरी तस्वीर Firozabad की है, जहां एक चोरी के आरोपी 20 साल के दलित युवक की मौत हो जाती है, जिस पर जबरदस्त हंगामा होता है। स्थानीय लोगों ने शव को चौराहे पर रखकर प्रदर्शन किया। तीसरी तस्वीर महाराष्ट्र के जलगांव की है, जहां मासूम से रेप के आरोपी को सौंपने की मांग कर रही भीड़ ने पुलिसकर्मियों पर ही हमला बोल दिया। और अगली तस्वीर जो है वो है यूपी के बरेली की, जहां एक बिल्डर के गुर्गों ने प्लॉट पर कब्जे के लिए जमकर तांडव मचाया। एक एक करके आपको जो सड़क पर यह संग्राम होता रहा है, क्या है उसकी वजह और कैसी तस्वीरें आ रही हैं, दिखाएंगे। Firozabad की बात करते हैं। Firozabad में चोरी के मामले में जेल में बंद आरोपी आकाश की मौत हो जाती है। 20 साल का दलित युवक है और जेल में बंद था और उसके बाद उसकी मौत हो गई। मौत के बाद परिजनों ने पोस्टमार्टम के बाद शव को चौराहे पर रखकर जाम लगा दिया। मौके पर पुलिस पहुंची और समझाने बुझाने की कोशिश की। उन्होंने तर्क दिया कि भाई अस्पताल ले गए थे, वहां पर उसकी तबीयत बिगड़ी और जिससे मौत हुई। लेकिन परिवार के जो सदस्य हैं वो उल्टे पुलिस पर ही, प्रशासन पर ही आरोप लगा रहे हैं। हंगामा इस कदर बढ़ गया कि हालात बेकाबू हो गए। स्थानीय लोगों ने पुलिस टीम पर पथराव किया। बवाल के दौरान मृतक के परिजनों और स्थानीय लोगों ने पुलिस के साथ मारपीट भी की है। जमकर पथराव, तोड़फोड़, आगजनी की तस्वीरें जो हैं वहां से सामने आई हैं। आप देख सकते हैं किस तरह से सड़क पर जो लोग हैं वो पुलिस पर पथराव कर रहे हैं। लाठीचार्ज करना पड़ा पुलिस को और उसके बाद भीड़ को वहां से खदेड़ना पड़ा। दरअसल Firozabad में दलित कैदी की मौत के बाद यह हंगामा हुआ है। परिजनों का आरोप है कि आकाश की मौत जो है वो पिटाई से हुई है, टॉर्चर से हुई है। आकाश को चोरी के झूठे इल्जाम में गिरफ्तार किया गया था। 19 तारीख को आकाश को चोरी के आरोप में जिला जेल भेज दिया गया और इस दौरान आकाश को थाने में जमकर पीटा गया, जिससे उसकी मौत हो गई। ये परिवार का आरोप है। Firozabad की तस्वीर देखिए, गुस्साई भीड़ कैसे पुलिस वालों पर ही, किस तरह से महिलाएं भी निकल आई हैं, बच्चे भी निकल आए हैं, युवक जो हैं किस तरह से पुलिस वालों पर पत्थर मार रहे हैं। पूरा हंगामा जो हुआ है उससे स्थानीय लोग और युवक के परिजन जो हैं वो खासे नाराज थे। प्रशासन पर, पुलिस पर सवाल उठा रहे थे। पुलिस को कैसे दौड़ा दौड़ा कर उन्होंने वहां से पीटा है। उसके बाद पुलिस को वहां पर लाठीचार्ज करना पड़ा भीड़ को खदेड़ने के लिए। आप देखिए कि पुलिस की टीम पर जबरन पथराव हुआ है और पुलिस फिर लाठीचार्ज करने के लिए मजबूर हुई और भीड़ को किस तरह से खदेड़ा गया। इतनी बड़ी तादाद में वहां पर लोग इकट्ठा हो गए और उसके बाद पुलिस की टीम को टारगेट किया, अपना गुस्सा निकाला।
आप देखिए कि किस तरह से वहां पर परिजनों ने सड़क पर आगजनी भी की, कुछ वाहनों को भी निशाना बनाया है। इस तरह की भी खबरें आ रही हैं। परिजनों को पुलिस प्रशासन ने समझाने बुझाने की कोशिश की। उग्र भीड़ को अंततः रोकने के लिए पुलिस को लाठीचार्ज करना पड़ा। गुस्साए लोगों ने, जो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, सड़क किनारे खड़ी बाइक को भी आग के हवाले कर दिया। ये देखिए कि किस तरह से पुलिस वाले जो हैं वो लाठीचार्ज कर रहे हैं, भीड़ को खदेड़ रहे हैं। और पहले समझाने बुझाने की कोशिश हुई कि भाई आप जो है वो मानिए, समझिए, लेकिन जब भीड़ जो है वो बेकाबू हो गई, उल्टा पुलिस पर ही उसने पथराव करना शुरू कर दिया, हिंसक रूप अख्तियार कर दिया, तो पुलिस के पास कोई चारा नहीं मिला और उसके बाद पुलिस ने भीड़ को लाठीचार्ज कर खदेड़ा है। पथराव कर रहे लोगों को रोकने, समझाने बुझाने की कोशिश की गई, लेकिन जब वो नहीं माने, पुलिस ने सड़क पर उनको दौड़ा दौड़ा कर फिर लाठीचार्ज से तितर बितर किया। देखिए कि महिलाएं भी जो हैं वो वहां पर बड़ी तादाद में निकल आई थी और पुलिस पर पथराव कर रही थी, पुलिस से उनकी नोकझोंक हो रही थी। देखिए कि किस तरह से परिवार की महिलाएं, स्थानीय महिलाएं जो हैं वो भी इस पूरे उपद्रव में शामिल हैं।
लाठीचार्ज फिर पथराव, दोनों तरफ से उपद्रव।
अब देखिए कि किस तरह से जब पुलिस ने देखा कि मामला जो है वो हाथ से निकल रहा है तो कुछ लोगों को पुलिस ने डिटेन भी किया है। महिलाएं जो है वो आ रही थी, उनको समझाने बुझाने की कोशिश की गई कि आप यहाँ से हटिए, लेकिन महिलाएं भी जब पुलिस के साथ हिंसक हुई तो किस तरह से उनको समझाया बुझाया गया। लेकिन ये देखिए कि किस तरह से रोकने की कोशिश कर रही हैं, पुलिस की कार्रवाई में बाधा करने की कोशिश जो है वहां की स्थानीय महिलाएं कर रही हैं। उपद्रवियों ने इस दौरान कई गाड़ियों में तोड़फोड़ की, एक बाइक को आग के हवाले कर दिया, एम्बुलेंस की गाड़ी का शीशा तोड़ दिया, स्कूटी को तहस नहस कर दिया, कई बाइक और स्कूटी में भी तोड़फोड़ की खबरें हैं। तो देखिए कि किस तरह से वहां पर उपद्रवियों ने क्या कुछ किया है। नाराजगी अपनी जगह, रोष अपनी जगह, लेकिन वहां पर मौजूद लोगों का जो संपत्ति है, वहां पर मौजूद जो एम्बुलेंस खड़ी थी उसको भी आपने अपने गुस्से का शिकार बनाया। तो ये कई सवाल जो है वो खड़े कर रहा है। आपकी गुस्सा, नाराजगी वाजिब हो सकती है, लेकिन सवाल यही है कि यहाँ पर हुआ क्या है। दरअसल firozabad में फसाद की जड़ क्या है, पुलिस का तर्क क्या है और परिवार का तर्क क्या है, मामला कहां से शुरू हुआ ये भी आपको समझाते हैं। सत्रह जून को चोरी के आरोप में पुलिस ने आकाश नाम के एक बीस साल के युवक को पकड़ा। बीस जून को पुलिस के बकौल रात को उसकी तबीयत बिगड़ती है। उन्नीस जून को, माफ कीजिएगा, पहले पुलिस ने आकाश को जेल भेजा और फिर उसके बाद बीस जून को उसकी तबीयत जेल के अंदर बिगड़ जाती है और इक्कीस जून को इलाज के दौरान वो दम तोड़ देता है। लेकिन परिवार कह रहा है कि पुलिस ने कहीं ना कहीं उसके साथ मारपीट की है, जिसकी वजह से उसकी मौत हुई है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ चुकी है, लेकिन परिवार जो है वो मानने के लिए राजी नहीं है। आकाश की मौत के बाद गुस्साई भीड़ सड़क पर उतर आई। दोषियों ने पुलिसकर्मियों के खिलाफ एक्शन लेने की मांग की है और किस तरह से मामला देखते ही देखते बढ़ गया, ये देखिए। स्थानीय लोग, महिलाएं, महिलाओं की एक तरह से शील्ड आप देखिएगा कि समझने की कोशिश कीजिए कि महिलाएं जो है वो आगे नजर आ रही हैं और पीछे से पुलिस पर पथराव हो रहा है। जब पुलिस इन उपद्रवियों को पकड़ने की कोशिश कर रही है, डिटेन करने की कोशिश कर रही है, तो महिलाएं किस तरह से पुलिस को वहां रोक रही हैं, उनकी शील्ड बनकर।
आपको बता दें कि आकाश को झूठे आरोपों में पकड़ा गया है। पुलिस प्रशासन पर ये सवाल उठा रहे हैं किस तरह से वहां पर जब समझाने बुझाने अधिकारी पहुंचे तो किस तरह से भीड़ जो है देखिए वहां पर इकट्ठा हो गई और वो समझने को राजी नहीं थी। एम्बुलेंस पर भी पथराव किया गया। शव को जो है चौराहे पर रखकर वहां पर प्रदर्शन कर रहे थे लोग और पहले प्रदर्शन सिर्फ नारेबाजी तक, नाराजगी था। प्रशासन के आला अधिकारी मौके पर देखिए मौजूद थे, वो लोगों को समझाने बुझाने की कोशिश कर रहे थे, बता रहे थे कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट में मौत की वजह क्या बताई गई है, समझा रहे थे, लेकिन लगा नहीं कि भीड़ जो है वो संभलेगी क्योंकि भीड़ बड़ी तादाद में थी। उसके बाद जिस तरह से भीड़ जो है वो बढ़ती चली गई और पुलिस बल जो है वहां पर फिर पहुंचा और जब पथराव शुरू हुआ, जब हिंसक हो गई भीड़, तो उसके बाद पुलिस को लाठीचार्ज भी करना पड़ा। ग्राउंड जीरो पर हमारे सहयोगी शोएब रजा पहुंचे, वहां पर मौजूदा हालात क्या हैं, क्या हुआ, अपडेट दे रहे हैं।
मैं इस वक्त firozabad शहर के हुमायूंपुर चौराहे पर हूँ। कल शाम ये चौराहा हिंसा की चपेट में था। ज़बरदस्त पत्थरबाजी यहाँ पर हुई थी। यहाँ तक कि दोनों पक्षों के यानी कि पुलिस और जो लोग थे आमने सामने, उनकी तरफ से फायरिंग भी की गई। दरअसल एक दलित युवक जिसकी उम्र 20 साल थी, उसकी पुलिस हिरासत में मौत के बाद यहाँ पर ज़बरदस्त बवाल हुआ। आ, युवक का नाम आकाश था और आकाश पर चोरी करने का आरोप था, जिसको पुलिस ने पकड़ा था। लेकिन आ, बाद में आ, जब उसको जेल भेजा गया, वहां पर आकाश के जो परिवारजन हैं उनका आरोप है कि आ, उसके साथ ज्यादती हुई, मारपीट हुई और उसकी वजह से उसकी आ, मौत हो गई। हालांकि पुलिस का यह कहना है कि आ, उसकी तबीयत बिगड़ी थी, जिसके बाद अस्पताल में आकाश को भर्ती कराया गया था और अस्पताल में उसकी मौत हुई। जैसे ही मौत की खबर सामने आई, फौरन यहाँ पर हंगामा हो गया और कल ज़बरदस्त जो पत्थरबाजी है इस चौराहे पर हुई। हालांकि रात के वक्त यहाँ से तमाम जो पत्थर है उसको हटा दिए गए, पुलिस की तरफ से हवाई फायरिंग भी की गई और पुलिस अभी नज़र भी आ रही है आपको चौराहे पर, क्योंकि यहाँ पर अभी भी जो तनाव की स्थिति है वो बनी हुई है। फिर से जो कानून व्यवस्था है वो ना बिगड़े, इसलिए पुलिस यहाँ पर लगाई गई है। दोनों तरफ यहाँ पर चौराहे के आपको इसी तरह से जो पुलिसकर्मी बैठे हुए नज़र आ रहे होंगे। इसके साथ साथ कल शाम जब हिंसा हुई, बाद में पुलिस के तमाम जो आला अधिकारी है वो पहुंचते हैं, क्योंकि बॉडी यहीं पर थी आकाश की और एम्बुलेंस में शव को रखा गया था। ज़बरदस्त प्रदर्शन यहाँ पर हो रहा था। बाद में समझाया बुझाया गया परिवार के लोगों को और सुबह करीब पाँच बजे अंतिम संस्कार आकाश का किया गया। इसके साथ साथ एक सरकारी नौकरी का वादा किया गया है परिवार के लोगों को और जो आकाश की पत्नी है उसको एक पाँच लाख रुपए का चेक भी दिया गया है। हालांकि अभी भी परिवार के जो लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि उन पुलिसकर्मियों पर कार्रवाई की जाए जिन्होंने मारपीट की आकाश के साथ या जो जिनकी जिम्मेदारी थी कि पुलिस हिरासत में कम से कम वो सुरक्षित रहता, लेकिन वहां पर उसकी उसके साथ मारपीट हुई और उसकी जान चली गई।
जाहिर सी बात है, परिवार को यकीन नहीं हो रहा है कि 19 तारीख को आकाश जो है वो चोरी के इल्जाम में गिरफ्तार होता है, उसके बाद 21 तारीख को वो इस दुनिया से अलविदा कह देता है। परिवार कह रहा है कि भाई उसके साथ मारपीट की गई है, पुलिस गिरफ्तारी में जब वो था उसके साथ टॉर्चर हुआ है। क्या कुछ कहना है आकाश की पत्नी का, ये आपको वो भी सुनवाते हैं।
हम परिवार के साथ मौजूद है आकाश की पत्नी। क्या, क्या बताया था पुलिस ने जब गिरफ्तार किया था आकाश को, क्या बोला था?
मेरे पास फोन आया, जिस दिन पकड़े गए हैं उसके तीन दिन बाद फोन आया है, थाने में तीन दिन रखा गया है। तो मैं काम पे थी, वो वहाँ पे फोन आया है कि क्या कहते तेरे पति गिरफ्त पकड़ गए होंगे और जिसका लड़का पकड़ा गया उसकी माँ ने फोन किया मुझे कि आकाश पकड़ गए हैं और बुलुआ पकड़ गए तो क्या कहते हम तो हमारा बुलुआ जेल जा चलो जेल भेज दे हैं, पचास हजार रुपये लग रहा है, छुड़ाने हो तो छुड़ा ले। अब मैं सौ रुपए का काम करती हूँ, कांच बीन के। अब वहाँ मैं वहाँ में से कहाँ से एकदम पचास हजार के मुंह लाऊं, रकम बहुत बड़ी होती है।
पचास हजार रुपए मांगे थे।
पचास हजार रुपए। अब उसका कोई वकील था कि यानी कोई फ्रॉड था, उसने फोन किया, उसने पचास हजार रुपए मांगे तो मैंने बीस हजार रुपए का इंतजाम भी कर लिया, कर्ज वगैरह करके मात्र तीस हजार रुपए करने के लिए रह गए थे। तीसरे दिन तो खबर आ गई है कि मेरे पति को मार दो।
परिवार जो है उसे यकीन नहीं हो रहा है कि आखिर तीन दिन में ऐसा क्या हुआ कि अच्छा खासा युवक जो है वो इस दुनिया को अलविदा कह गया। बहरहाल हंगामा और फसाद जो है सिर्फ फिरोजापुर में हुआ हो ऐसा नहीं है, गाजियाबाद में भी इस बीच जमकर बवाल हुआ है। वह मुद्दा अलग था। दरअसल बाइक से जा रहे तीन युवकों पर ताबड़तोड़ फायरिंग हुई जिससे सनसनी फैल गई। फायरिंग में दो लोगों की मौत हो गई जबकि एक गंभीर रूप से घायल है जिसका इलाज चल रहा है। मारे गए लोग गाजियाबाद के देहात इलाके में बाग की रखवाली का काम करते हैं। पुलिस के मुताबिक वारदात के कुछ घंटे पहले सिंचाई को लेकर पड़ोसी किसान से विवाद हुआ था। दोनों पक्षों के बीच कहासुनी हुई। पुलिस ने इस संदर्भ में दो आरोपियों को हिरासत में ले लिया है। मारे गए युवकों के परिजनों ने जबरदस्त हंगामा किया और सड़क पर जाम लगा दिया। आप देख रहे हैं तस्वीरें किस तरह से वहां पर जो है स्थानीय लोग जो हैं वो सड़क पर उतर आए हैं और सड़क को जाम कर दिया है। दरअसल कहा जा रहा है कि सिंचाई को लेकर जो है बाग की रखवाली करने वाले दो युवकों के साथ उस किसान का कुछ आपसी झगड़ा हुआ, दोनों के बीच में कुछ बहस हुई और उसके बाद ये फायरिंग की घटना हुई है और जिसमें दो लोगों की तो मौके पर ही मौत हो गई है और एक का इलाज चल रहा है। पुलिस ने फिलहाल दो आरोपियों को जरूर इस संदर्भ में गिरफ्तार किया है। स्थानीय लोगों को समझाने बुझाने की और रास्ता खाली कराने की कोशिश हो रही है। Firozabad, गाजियाबाद के हंगामे की तस्वीरें आपने देख ली। अब बरेली चलते हैं। बरेली में प्लॉट पर कब्जे को लेकर जबरदस्त बवाल होता है। एक बिल्डर के गुर्गों ने दिन दहाड़े फायरिंग कर दी। हाँ, हौसले देखिए किस कदर बुलंद हैं कि प्लॉट पर कब्जे को लेकर फायरिंग की, आगजनी की। प्लॉट पर खड़ी दो जेसीबी को आग के हवाले कर दिया, जेसीबी में आग लगा दी। बताया जा रहा है कि बिल्डर के गुर्गों की फायरिंग में एक शख्स घायल हो गया है।
जो कौन सी लोग मिल रहा जो उड़ा
घायल शख्स अपनी छत पर टहल रहा था कि तभी गोली उसे आकर लग जाती है।
कार से उड़ा भाई।
बरेली की यूपी की यह घटना है, यूपी बरेली की, जहाँ पर एक प्लॉट पर एक बिल्डर के जो गुर्गे हैं वो आते हैं और वहाँ पर कब्जे को लेकर पूरा विवाद शुरू होता है, जिसके बाद दो जेसीबी आप देखेंगे कि जली हुई जेसीबी आपको तस्वीरों में नजर आ रही है। जेसीबी को आग के हवाले कर दिया गया, तोड़फोड़ हुई है वहाँ पर और फायरिंग भी हुई है। और इस फायरिंग में छत पर टहल रहा, पास के मकान की छत पर टहल रहे एक युवक को ये गोली जाकर लगती है, जो फिलहाल अभी उसका अस्पताल में इलाज चल रहा है। तो बरेली में कैसे दिन दहाड़े फायरिंग हुई उसकी तस्वीरें देखिए। बरेली के पीलीभीत बाईपास रोड के बजरंग ढाबे के पास की है। बिल्डर के गुर्गों ने प्लॉट पर कब्जे को लेकर बीच सड़क पर गोली चलानी शुरू कर दी। प्लॉट में खड़ी दो जेसीबी में आग लगा दी, जमकर तोड़फोड़ की। तस्वीरें आप देखिए कि किस तरह से दिन दहाड़े ये गोलियाँ जो हैं वो चलाई गई हैं, अपना रसूख पैदा करने के लिए, धमकाने के लिए, दबाव बनाने के लिए।
जो कौन से लोग गए बीच में घूम रहे थे पार्टी मिल रहा जो उड़ा भाई कार से।
प्लॉट पर कब्जे को लेकर ये पूरा बवाल जो है वो शुरू होता है। आप देखिए, आपको तस्वीरें दिखेंगी और ये बदमाश जो हैं किस तरह से फायरिंग कर रहे हैं, गोली की आवाज भी आपको नजर आएगी।
जब कार से उड़ा भाई एक देख रही हाँ हाँ।
फायरिंग डराने के मकसद से हवा में की गई, लेकिन वो गोली जो है छत पर टहल रहे एक युवक को जा लगी। और इस दौरान मौके से भाग रहे शख्स की कार बेकाबू होकर सड़क के किनारे जा टकराई है, उसकी भी तस्वीरें आ गई हैं। देखिए कि किस तरह से मौके से फरार होने की कोशिश थी और ये कार जो है सड़क से जा टकराई। और ये तस्वीरें आप देखेंगे कि किस तरह से बेकाबू कार जो है वो सामने से आती हुई इस तस्वीर में आपको दिखेगी और वो अपना बैलेंस खोती है और किस तरह से जाकर सड़क किनारे वो सामने टकराती है और इम्बैलेंस खोल के वो यहाँ पर पलट जाती है। महाराष्ट्र की बात करें तो वहाँ जलगांव में छह साल की मासूम से दरिंदगी के बाद गुस्साई भीड़ ने थाने पर धावा बोल दिया। पब्लिक डिमांड कर रही थी कि आरोपी को उनके हवाले कर दिया जाए। पहले तो भीड़ ने थाने के बाहर प्रोटेस्ट किया, टायर जलाए, फिर अचानक भीड़ का गुस्सा भड़क गया और पुलिसकर्मियों पर ही पथराव शुरू कर दिया। पत्थरबाजी में एक इंस्पेक्टर समेत 12 पुलिसकर्मी घायल हो गए। जलगांव में छह साल की मासूम के साथ दरिंदगी की खबर आई, उसके बाद उस बच्ची की हत्या कर दी गई, जिसके बाद लोग जो हैं आरोपी को लेकर बेहद गुस्से में थे। वो पुलिस से कह रहे थे कि हम खुद न्याय करेंगे, यानी कि भीड़ न्याय करना चाहती थी और लाजमी है कि ये कानून के खिलाफ है और समझाने बुझाने की कोशिश हुई, लेकिन पहले सिर्फ टायर जलाए गए, बाहर प्रदर्शन हो रहा था, उसके बाद थाने पर भी पथराव हो गया। जलगांव में भीड़ किस कदर आक्रामक हो गई, आप इन तस्वीरों को देखकर अंदाजा लगा सकते हैं कि ये तस्वीरें आपके सामने हैं। किस तरह से बाहर मौजूद लोगों ने पुलिसकर्मियों को जो है वो निशाना बनाया। ये तस्वीरें आपको नजर आएँगी कि पुलिसकर्मियों को पत्थर मारे गए, जिसमें एक इंस्पेक्टर समेत 12 पुलिस वाले जो हैं वो घायल हो गए हैं। पहले सिर्फ नारेबाजी हो रही थी, आसपास बाहर टायर जलाए जा रहे थे, लेकिन उसके बाद लोगों ने पथराव करना शुरू कर दिया। गुस्साई भीड़ ने पुलिस पर हमला बोला, रेप आरोपी को सौंपने की मांग कर रही थी भीड़। पेट्रोल पंप वहाँ पर नजदीक ही था, जिसको भी जलाने की कोशिश हुई। दरअसल एक छह साल की बच्ची के साथ दरिंदगी हुई और उसके बाद उसकी हत्या कर दी गई। लाजमी सी बात है कि लोगों में गुस्सा था, आक्रोश था, लेकिन कानून का अपना काम है। पुलिस ने आरोपी को हिरासत में ले लिया था, लेकिन भीड़ चाह रही थी कि आप हमें दे दीजिए, भीड़ तंत्र न्याय करेगा, जो कि लोकतंत्र में मुमकिन नहीं। और उसके बाद भीड़ ने किस तरह से बवाल मचाया, ये तस्वीरें हमने आपको दिखाई।
बिहार से एक बार फिर पुल गिरने की खबर आई है। जी हां, अभी कुछ ही दिन पहले पुल गिरा था और अब पांच दिन के अंदर ये दूसरा पुल भरभरा कर गिर गया है। बिहार के सिवान में पुल टूटकर गंडक गहर नहर में जा गिरा है। पिलर के धंसते ही तीस फीट लंबा पुल ये जो है वो ढह गया है। ये पुल महाराजगंज अनुमंडल के दो गांवों को जोड़ता है। मिट्टी के कटान की वजह से ये पुल गिरा है। तस्वीरें आप देख सकते हैं कि किस तरह से पुल का पिलर गिरा और उसके बाद ये पुल जो है गिरकर धाराशायी हो गया। मिट्टी का कटान जो है उसकी वजह इसकी बताई जा रही है, लेकिन आप जब पुल डिजाइन करते हैं तो ये तमाम चीजें जो हैं वो एक फैक्टर इन करके चलते हैं। तो आखिर ये कैसे पुल गिरा, कितना पुराना था, किसने निर्माण किया और बिहार में अब मजाक बन गया है पुल का गिरना। निर्माणाधीन पुल गिर जाते हैं। पुल जो अभी कुछ महीने पहले ही जिनका उद्घाटन होता है वो आप देख सकते हैं। अररिया बिहार की तस्वीरें हैं, वहां पर पुल गिरा और उसके बाद आप देखिए कि दूसरी तस्वीर जो है सिवान की और अररिया की दोनों तस्वीरें आपको नजर आ रही हैं। किस तरह से करोड़ों की लागत से बना हुआ ये पुल बनकर तैयार हुआ था और कुछ ही दिन बाद इसका उद्घाटन होना था। किस तरह से पुल भरा भरा कर गिर गया था। और दूसरी तस्वीर आप देखिए कि वहां पर भी किस तरह से ये पुल जो है वो कटान इसकी वजह बताई जा रही है। पहले इसका पिलर जो है वो गिरा और उसके बाद ये पूरा का पूरा पुल जो है कुछ ही सेकंड में गिर गया। गंडक नहर में ये पुल जो है वो बना हुआ था, दो गांवों को आपस में जोड़ता था। दूसरा पुल बकरा नदी में गिरा अररिया बिहार में, और किस तरह से वहां पर ये पुल जो है बारह करोड़ की लागत से बना बनाया जा रहा था, बताया जा रहा है। और इससे पहले इसका उद्घाटन होता ये पुल जो है वो गिर गया। और जेपी नड्डा से क्यों मिले यूपी बीजेपी अध्यक्ष, दोनों नेताओं के बीच क्या बात हुई, डिटेल एक ब्रेक के बाद।